सपा सुप्रीमो मुलायम सिंग यादव के तब्यत में सुधार नहीं आ रहा है चार दन से बैंटीलेटर पर हैं मुलायम सिंग यादव दिल्ली और लखनों के फामिली डॉक्टर से संपर्क में मेदानता के डॉक्टर हैं डॉक्टरों का एक्सपर्ट पैनल कर रहा है 24 घंटे निगरानी लेकिन कोई सुधार अब तक नहीं नज़र आ रहा है आपको बता दें कि मुलायम सिंग यादव उनकी तब्यत खराब है इसलिए उन्हें गुडगाओं के मेदानता अस्पताल में भरती कराया गया है जहां डॉक्टरों की निगरानी में वो लगातार हैं लेकिन बावजूद इसके चार दिन से वेंटी लेटर पर रखे गए मुलायम सिंग यादव की स्तिती में कोई सुधार नहीं देखा जा रहा है चार दिन से वेंटीलेटर पर हैं मुलायम सिंग्यादव, दिल्ली और लकनों के फैमिली डॉक्टर से भी संपर्क में हैं मिदानता हॉस्पिटल के डॉक्टर, डॉक्टर का एक्सपर्ट पैनल कर रहा है 24 घंटे निगरानी, यानि 24 घंटे निगरानी रखी जारा की है मुला प्रातना कर रहे हैं और चार दिन से वो वेंटिलेटर पर हैं लेकिन किसी तरह का कोई मुवमेंट उनके अंदर नहीं देखा जा रहा है। ठीक हो जाएंगे हाला कि आपको ये भी बता दे कि देश के प्रधार मंतरी नरींदर मोदी ने भी फोन करके अखलेश यादव से उनके पिता मुलायम सिंग यादव की हाल चाल जाना था और राखुल गांधी प्रियंक गांधी भी लगातार प्राकना कर रहे हैं कि मुलायम स सिंग्यादव जल्दी ही स्वस्त हो जाए ठीक हो जाए लेकिन चार दिन से इस सिती में कोई सुधार नहीं है जादर जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समर राता संजे खन्ना जोड़ गया हैं टेंजे फिलहाल चार दिन से बंटिलेटर पर है किसी तरह कोई मोमेंट नहीं मुलाइम इस तरह को इसी तरह कँ सुधार नज़र नहीं नहीं हम आधिक एफिक मिडेख मेंiff Cassolo ब्सकडा भी कोई कि और यहां तक कि जो मेडिशिटी होस्पिटल है उसकी तरफ से भी सिर्फ एक लाइन का मेडिकल बुलेटेंग जारी किया गया है जिसमें यह का गया है कि वह आई सीव में दाकिर है जहां उनका इलाज चल रहा है तो अभी इस बारे में कुछ भी बाहर नहीं आ रहा है कि उनक पास रहने में दिकत हुए कि उसकी वज़ास उनको दाखिल कराया गया था पिछले एक महिने से वह गुड़गाओं का मैडिशिटी होस्पिकल में दाखिल है लेकिन उनके शीरे में इंफ्ट्रेंट्रेंग वाज़ा से और यूरेन में इंफ्ट्रेंट्र पर रखना अभी तक ही स्वास के बारे हम कोई जादर जानकारी दी है लेकिन जो सूद्र है वो यह भी बता रहे हैं कि उनको मेंटिलेटर पर रखा गया जी ठीक है संजय आपका बहुत बहुत शुक्रियत तमाम जानकारी के लिए